Hello and welcome friends, सबसे पहले आज दीपावली है, तो आप तभी को इस दीपावली की धेरों शुबकामनाएं इसवर करें, आज की दीपावली में आपके जो बुरे बुरा वक्त चल रहा हो, वो बुरा वक्त आज से खता मुझा है, ऐसी में कामना करता हूँ, ठीक है, और दीपावली क की शुबकामना देता हूँ, और आज का सवाल, आज वीडियो वैसे में बनाना नहीं चाहता था, लेकिन एक सवाल मुझा गया है, वलियां के रहने वाले हैं पीवारी जी, कि इन्होंने सवाल पूछा है, कि सर, वैट पर अलग-अलग हमें टेक्स रेट सेट करना है, जैस जैसे अलग-अलग टोड़क्स जो वल्चलर पार्टी से बिल मिला, उस पर अलग-अलग रेट, GST rate set करना है, जैसे एक टोड़क्त पर कुछ लगा, दूसरे टोड़क्त पर कुछ अलग लगा हूँ, तीसरे पर अलग लगा हूँ, जौते पर अलग लगा हूँ, इस तरह क tax rate हमें set करना है, तो यह कैसे होगा, चलिए आईए उसी को समझेंगे, ठीक है न, तो सबसे पहले चलते हैं purchase voucher में, ठीक है, तो purchase voucher में जाने के लिए यहां से भी प्रेस कर सकते हैं, यहां से आगए purchase voucher में, अब supplier ने जो आपको bill दिया, उसका bill number आप यहां पे डाल सकते ह तो यह bill हो गया, इस date पर अगर आपको bill मिला हो इस date का, तो यहां पे डाल सकते हैं, अब यहां पर हमें सोचना है, कि हमने cash purchasing किया या उधार की, माल लिजे उधार की करी, तो यहां alt के साथ c press करके एक laser करीट कीजे, किसका, creditor party का, जिन्होंने bill दिया उनका, ठीक है न, तो यहां से sunday creditor का नीचे group नजर आएगा, आप choose कर लिजेगा, यहां से देखिया, मैं choose कर रहा हूं, enter किया, यहां पर maintain balance bill by bill, इसको yes रखिएगा, बाकी सारे option को ऐसे ही रखते हो, enter fix कर लिजेगा, और यह GSTI नमबर और इनका जो भी, sorry, GSTI न, sell sex number और VAT का जो भी number होगे र जाल सकते हैं, यहां पर purchase account का ले जा रहेगा, तो alt के साथ c press करके लिखिएगा purchase account, इस तरीके से आपको देना है, purchase और यहां पर यहां पर यह ग्रूप कौन सा होगा, तो यहां पर इसका group होता है purchase account, ध्यान दीजी का group सही select कीजेगा, ठीक है न, तो गर्वर देगी, यह purchase account कर दिया, enter करके इसको भी accept करा लिजे, अब यहां पर हमें बनाना है stock item का खाता, फिकना अभी तक को हम parties के laser बनाते रहे, parties के खाते रहे, stock item, stock item यहां बनाने के लिए क्या करेंगे, directly कैसे बनाने का, alt के साथ c press करेंगे, यहां पर यह window open हो गई, और यहां पर हम बात कर लेत एक काम यह करना है कि हमें वैट को enable करना होगा, वैट enable नहीं है अभी, तो आपको gateway of tally, यह tally की main menu होती है, और यहां से आपको M11 key press करना है, कर दिया, यहां से आईएगा, strategy and taxation दिया होगा, इस पर चले जाएगा, और यहां से वाई बटन को, अब देखें, यह GST को हमें च जाल दिजेगा, for example, मैं कुछ भी ऐसे डाल दे रहा हूँ, example के लिए, यहां पे आप कोई by default, अगर tax rate set करना चाहते हो, तो यहां से yes करके जा सकते है, जैसे हमाल लीजिए, 10% और यहां पे additional tax 2%, यहां इकोल मिला करके 5% का tax set किया, और इसको भी आप चाहर दिया, एंटर कर करते जाएगा और इसको accept कराएगा, तो यह tax rate हमारा along हो गया है, यानि हमने वैट को चालू कर लिया है, अब हम यहां से V button प्रिस करेंगे, क्योंकि हमें जाना है voucher entry pass करने के लिए, तो यहां पर अभी हाला की ध्यान रखिएगा, कि हमने कोई cash receive नहीं कराया, हम सीधा आए तो यहां पर purchase voucher में जो supplier में बिल दिया, उस bill का number आप enter कर दीजिगा, माल लिजिए यही bill का number है, और date मों देख लिजिएगा, कौन से date में purchasing हो रही है, जैसे माल लिजिए यह purchasing होई हो, एक पांच 2022 को, तो यहां पर एक पांच 2022 ही डालिएगा, ठीकर ना, यहां पर एक जाल करके यहां purchase account का लिजए, ठीक है, अब यहां पर करना क्या है, एक stock item हम बनाएंगे, जो है sugar, ठीक है, तो यहां पर लिखता हूँ, यहां पर हम by default tax rate नहीं set करेंगे, अलग से tax rate set करेंगे, यहां पर unit बना लेता हूँ, alt के साथ c press कीजएगा, तो यहां पर unit वाला आजाएगा, और यहां पर kg कर लिया हमने, और kg का मतलब होता है kg, यह kg दे लिया, kg देने के बाद यहां पर 3 कर देता हूँ, हो सकता है कि अलग से tax rate देना, ठीके ना, इस वर मैं 5% और additional tax क्या करता हूँ, 2% कर देता हूँ, यानि पुल मिला के 2% additional tax और 5% वैट लगा दिया, ठीके न, यह सिर्प समझने के लिए है, और यह होगा, आप यहां पर बात करते हैं, 50 kg चीनी की कीमत है 40 उता है, तो यहां पर 50 kg चीनी क कीमत आगी, अब यहां पर फिर alt के साथ c प्रेस किया, यहां पर लिखा rice, और rice की क्या कीमत रही, वो यहां पर हम डालेंगे, पहले हम tax rate set करते हैं, यहां y प्रेस करके, इस पर अलग से tax rate, इस पर 10% और 2%, ठीके न, ऐसा होता नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ अलग-अलग tax rate कै इसे लगाते हैं, वो सिखा रहा हूँ, ठीक है, तो यह हो गया, अब यहां पर 100 हो गया, ठीक है, और माली जे की चावल है, 4060 किलो, तो यह 4060 किलो के हिसाब ते यहां पर आगया इसका total amount, ठीक है न, इसी तरीके से और भी चीज़ कर सकते हैं, ठीक है न, तो यहां पर देता हूँ, और एंटर करते हैं, लिटर कर दिया, एंटर करेंगे, यहां पर शरी कर देता हूँ, decimal points को यह करने के लिए, और यहां पर Y बटन प्रेस करके, यहां पर अलग से tax rate, तो इस पर मैं 18% का tax rate, और 2% का additional tax, यह 0% कर देता हूँ, additional tax, 0% क्या है, यह पुल मिला के 18, तो हर एक पर अलग-अलग tax rate set हुआ है, यहां पर 20 लिटर की बात करेंगे, एक लिटर की कीमत है, 140 रुपा है, तो यह देखी, कुछ इस तरीके से आगया, ठीक है ना, अब यहां पर नीचे आएंगे, और यहां पर क्या करना है, यहां पर लेजर लगना, वैट का तो अब लेजर कीज़र का यहां पर लेट का प्रिख़ा है, नहीं रहा है, ठीक है, यहां पर का लेजर बना जाया है, यहां लेजर कीज़ों, यहां पर इस तरीके से यह हां पर पर tumませんscale अलग ब सिसा पांड़ केची का पैस अब शैद्टिक का टो इस्था से कापल का यहां बा बनाना चाहते हैं तो यह लिखा additional text ठीक है तो यह कर दिया additional text और यहाँ पर enter करिएगा अब यहाँ पर हम क्या चाहते हैं हम यह चाहते हैं कि हम text का analysis देखें ठीक है तो यहाँ पर आपको क्या करना है अल्ट के साथ a press करना है ठीक है अल्ट के साथ a press करेंगे तो यहाँ पर text का पूरा analysis आपको देखने को मिल जाएगा देखिए यहाँ पर 2% क्या लगा हुआ है additional text लगा हुआ है वैट की detail अगर चाहते हैं तो यहाँ पर और भी detail पर चले जाएगा जैसे ही अल्ट की करेंगे ना तो नीचे configure option आएगा configure पर चले जाएगा तो यहाँ से configure पर जाएगे और यहाँ पर हमें अलग से text read print करवाना है ठीक है ना वैट हमें अलग से print करवाना है आप चाहते हैं कि item wise वैट print हो ठीक है ना तो यहाँ पर item wise वैट को print करवाने के लिए क्या करना हुगा यहाँ आप देखिए नीचे जो है दिया गया है f12 यानि कि और भी detail आप देखना चाहते है तो f12 प्रिस कर ल पर rate of duty अज तीनों को yes कर दिया control है किया control है किया और यहां से अब हम क्या करेंगे यहां से print preview करेंगे हम print preview के लिए क्या करना है हमें अब यहां पर जाएंगे हम ठीक है ना तो यहां से enter करिएगा और यह देखिए यहां पर आपको वैट का percentage भी पता चलना है देख रहा है यहां पर वैट का एक एक परसेंट आपको दिख रहा है कि यहां देखिए यहां वैट 5% है ठीक है 10% यहां पर है और 18% यहां पर है तो यह सारी detail यहां पर दिख रही है और additional tax भी दिखेगा ठीक है ना और नीचे आएंगे ना तो नीचे भी आपको देखने को मिलेगा तो थैंक यू पर वाचिंग दिस वीडियो